दोस्तों नमस्कार। मैं हूँ आपका रेडियो साथी मोहन कार्की। आप सुन रहे हैं रेडियो कुमाऊं वाणी नब्बे दशमलव चार मेगा में अपन रेडियो अपन बात। मैं हूँ ग्राम सभा darima में। आज खास मुलाकात कार्यक्रम में मिलने जा रहा हूँ कुमाऊनी और गढ़वाली वर्जन में बनी फिल्म पहली पहली प्रीत के निर्देशक नवीन सिंह रैकवाल जी के साथ। तो नवीन भाई, आपका हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन खास मुलाकात कार्यक्रम में।
धन्यवाद, नमस्कार।
तो नवीन भाई आपसे जानना चाहूँगा, आपने जो पहली फिल्म बनाई पहली पहली प्रीत, आ, क्या पहले से आपका बैकग्राउंड इस तरीके का था या ये कैसे हुआ संभव?
ऐसा दिमाग में तो कुछ नहीं था पहले, उस ऐसा था कि कुछ अलग करने का, कि देखें कि इस फील्ड में जाके क्या होता है।
अच्छा, अलग करने का, हम्म, हाँ हाँ हाँ,
तो हमने उस समय जब काम शुरू किया तो दो चार लोगों के साथ से संपर्क किया इसमें।
हम्म
तो जब हमने काम स्टार्ट किया तो दो चार लोगों से संपर्क किया तो, तो लोग जुड़ते गए, एक जुड़ा दो जुड़ा, फिर सारे लोग जुड़ते गए, साहस भी बढ़ा।
हम्म, थोड़ा साहस भी बढ़ा।
फिर उन्होंने थोड़ी थोड़ी नॉलेज भी बताई कि यार इससे ऐसा होता है, इससे ऐसा होता है। तो काम जब किया उसके बाद हमने देखा कि काम करना तो अच्छा है, बहुत ठीक है।
हम्म
लोग उसे जुड़े, कलाकारों से मिले, काफ़ी कलाकारों से मिले।
हम्म
और उसके बाद जितने बैकग्राउंड के काम करते हैं आर्टिस्ट लोग, उनसे भी मिले, और लाइटिंग साउंड वालों से मिले, कैमरामैन से मिले, हर लोगों से मिले।
हम्म
हमने देखा कि कौन किस लोगों का काम किस तरीका का है, किस लोगों ने किस हिसाब से स्ट्रगल किया।
हम्म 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 हम्म
कलाकार तो एक फील्ड में आगे से उसने मंच पे अपना एक्टिंग का जलवा दिखा दिया, मगर बैकग्राउंड के लोग कितनी मेहनत करते हैं, क्या करते हैं, वो उन पर डिपेंड किया कि पीछे जाके हमने बैठ के अपने हिसाब से देखा।
हम्म हम्म। तो आपको लगता है कि जो बैकग्राउंड में जो कलाकार होते हैं या जो भी निर्देशक वगैरह होते हैं जो पूरी कमांड करते हैं, तो वो पीछे होते हैं, असली मशक्कत वहीं होती है मेरे ख्याल से।
हाँ, जो कलाकार है उसने तो आगे एक्टिंग कर दी, मगर उसको किस तरीके से उन्होंने कैप्चर किया और किस तरीके से उन्होंने उसको डायरेक्शन किया और उन्होंने जिस हिसाब से उन पीछे काम किया बैकग्राउंड में, वो मेन ज़रूरी है।
हाँ, हाँ, डायरेक्शन देना, हम्म, बिल्कुल। आ, फिल्म चलती है तो सामने वाला तो दिखता है, लेकिन असली मेहनत तो बैकग्राउंड वाले की है।
सामने वाला
तो तब बैकग्राउंड वाले को अजीब नहीं लगता?
बैकग्राउंड वाले के। नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता।
हाँ
वो देख, वो कहता है कि कलाकार अगर अच्छा काम कर रहा है और उनका अच्छा कार्य हो गया तो उनको बड़ी खुशी होती है इस बात में कि हमने यार पीछे से बैकग्राउंड में इतना अच्छा काम किया।
हाँ, अच्छा, हम्म हम्म
और वो कैमरामैन है जैसे, वो अच्छा से अच्छा टेक लेने की कोशिश करता है, और लाइटिंग और साउंड वाला है तो उसको वो अच्छे से अच्छी लाइटिंग और साउंड और रिफ्लेक्टर देगा वहाँ से।
हम्म। तो आज तो बहुत युग बदल गया और 2004 में तो फिर भी 2004 बहुत पीछे है।
बदल गया। हम्म।
तो तब किस तरीके की समस्याएँ आती थी पूरी फिल्म बनाने में, पिक्चर बनाने में?
उस समय का ये दौर था कि उस समय फाइनेंशियली बहुत प्रॉब्लम थी, क्योंकि पैसे और इसमें एक्सपेंसेस ज़्यादा आता था और उतनी कमाई होती नहीं थी।
अच्छा। हम्म।
तो उस समय मेन प्रॉब्लम तो ये थी। दूसरा प्रॉब्लम ये थी कि अगर किसी नया नया आदमी कोई काम करे तो उसमें आदमी को पता तो होता नहीं था। तो जैसे म्यूजिशियन है या कोई एक्टर है या कैमरामैन है, ये लोग बजट से अनुरूप ज़्यादा बता देते पैसा।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो उसमें ज़्यादा एक्सपेंसिव आता था।
हम्म।
आज का दौर तो यह है कि आजकल तो सब लोग जागरूक हैं।
हम्म।
अब नेट है हर आदमी के पास, स्मार्टफ़ोन है।
संसाधनों के हिसाब से अगर देखें तो?
संसाधनों के हिसाब से भी उस समय काफ़ी पीछे था, क्योंकि आदमी का को कोई जागरूकता तो थी नहीं।
हाँ।
आज तो ऐसा है कि आदमी की स्मार्टफ़ोन है, एक गूगल में क्लिक मार रहे हैं तो सारा कुछ नॉलेज आ जा रही।
हम्म। नहीं, जैसे कीबोर्ड आ गया आज, हुड़का बजा लो, बांसुरी बजा लो, कुछ भी कर लो उसमें, लेकिन तब तो हुड़के की जगह हुड़का ही चाहिए था, या आज भी चाहिए?
हाँ हाँ। हाँ हाँ। नहीं नहीं हुड़के की जगह नहीं, तब कीबोर्ड भी था, मतलब ऐसा था जहाँ पर स्टूडियो था वहाँ कीबोर्ड था, मगर ओरिजिनल जो थीम देते थे पहले, जो हमारे टाइम में किया, बांसुरी वाले ने बांसुरी बजा के दिए, हुड़के वाले ने हुड़के में दिया और ढोलक वाले ने ढोलक में ही दिया।
हम्म। हाँ हाँ। हाँ हाँ। हुड़का ही दिया।
तब हमने जब रिकॉर्डिंग की थी।
हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
आज तो अब आपने 2004 से दो एक साल इसमें काम किया इस फ़ील्ड में, क्योंकि हमारा काम तो डायरेक्शन का था, एक्टिंग का तो कुछ था नहीं।
हम्म हम्म। हम्म था नहीं हाँ।
तो हमने जो काम किया उस समय हमने तो यही चीज़ें देखी फिर।
जो पहली पहली प्रीत आपने बनाई, उसकी जो थीम ली आपने, वो ऐसे ही ले ली या उसके पीछे कोई कारण था?
हाँ नहीं, रीज़न तो था, हर चीज़ में रीज़न होता है आजकल।
हाँ ज़रूर।
हमने ये बनाई थी कि एक अच्छा खासा परिवार का आदमी है, उसके तीन बेटे हैं और एक बेटा शराबी है जो अपना कमाई का सारा पैसा फूक देता है इधर उधर अय्यासी में, और मुजरा वगैरह देखने का, ये चीज़ें देखने का शौक था उसको।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हाँ हाँ। हाँ।
और दूसरा लड़का जो था, दूसरा लड़का उसका, दोनों लड़के जो थे, एक पढ़ाई करता था छोटा वाला, तो एक बीच वाला लड़का था जो वो भी अपना अच्छा अच्छा काम करता था।
हम्म।
तो वो एक गरीब लड़की से प्रेम करता था, बीच वाला लड़का।
हम्म हम्म हम्म
तो ये बात उसके जो घर वाले थे, वो पिताजी थे, वो मानते नहीं थे वो, क्योंकि वो कहते थे कि मैं साहूकार हूँ, सेठ हूँ और क्या कहते हैं, ये शादी नहीं हो सकती।
हम्म
तो, तो इस चीज़ में उन्होंने लड़की के पिताजी को एक बार लज्जा भी कर दी।
हम्म हम्म
पहला लड़का था वो अय्यासी करता है, आज भी ये यहाँ प्रथा चली है, लोग ज़्यादा सबसे एक्सपेंसिव करते हैं शराब में।
हम्म हम्म।
कहीं देखो आप, पार्टी हो रही या शादी हो रही, सारी जगह शराब का वो है प्रचलन, सारा कुछ।
स्टेटस सिंबल हो गया शराब। हम्म।
तो वो चीज़ें ये है कि जो अमीर आदमी भी होगा वो किस गर्त में जा रहा है, ये आज की सिचुएशन के हिसाब से अगर आप देखोगे तो शराब अगर वो यूज़ करता है या अय्यासी करता है तो अमीर भी हो तो वो रंग बनने में दो मिनट में टाइम नहीं लगेगा उसको।
हाँ। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
एक तो ये संदेश दिया हमने।
हाँ।
दूसरा जो हमने वो जो सेगिन वाला लड़का था उसकी शादी जिसने गरीब लड़की से करवाई तो दूसरा हमने एक तो देखा कि अमीर गरीब का कोई महत्व नहीं होता है।
हम्म हम्म हम्म
आदमी के चाल चलन अच्छे होने चाहिए।
हम्म
तो अगर अच्छी लड़की है चाल चलन की है तो गरीब लड़की आदमी को अमीर बनाने में टाइम नहीं लगाती है।
हम्म
सबसे बड़ी चीज़ तो यह है।
हम्म। यानी कि वैचारिक समानता बहुत ज़रूरी है।
दूसरी चीज़ समानता ज़रूरी है।
अमीर गरीब उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। अगर वैचारिक समानता है गरीब भी हैं तो अपना जीवन यापन अच्छे से कर लेंगे।
नहीं है। अब ये है ना अमीरी अगर अमीर रहेंगे तो अगर उनमें अगर ठीक से अगर समानताएँ नहीं हैं तो एक दूसरे को दोनों आदमी अगर कहते कि मैं बड़ा मैं बड़ा तो उसमें तो परिवार टूटने में भी टाइम नहीं लगेगा।
हम्म। हम्म।
हमने तो ये दर्शाया कि गरीब है समानता है और क्या कहते हैं उस पर वो घर को अच्छे से चला सकती हैं और क्या कहते हैं उसका परिवार आगे को उसमें आगे बढ़ेगा ही बढ़ेगा।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। तो दो तीन संदेश आपने उस फ़िल्म में आपको ऐसा नहीं लगता था कि आपने जिस मंशा के साथ ये बनाई फ़िल्म आपको लगा कि हमारी मंशा पूरी हुई?
दो तीन संदेश दिए। हम्म। नहीं अब हमने जो उसमें में बनाई थी तो हमने तो इस हिसाब से बनाई थी कि चलो आगे करके कुछ देखें क्या होता है इस फ़ील्ड में।
अच्छा। हम्म हम्म
और काफ़ी लोगों से हम मिले भी और काफ़ी लोगों से हम जुड़े भी इसमें। और अपने हिसाब से तो हमारा थोड़ा बहुत एक्सपेंसिव भी हो गया तो हमें लगा कि जो हमने काम किया हमारे मन में लगा कि क्या हमने ठीक किया और ऐसा कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म। आपने एकदम से इतना काम किया उस समय आपने 2004 में कम से कम तीन लाख रुपए खर्च किए जैसे आपसे बातचीत हुई।
हम्म। हाँ
उसके बाद आपने अचानक इस काम से पीछे हट गए तो क्यों ऐसा?
हाँ हाँ। ऐसा इसलिए कि इसमें एक्सपेंसेस तो बहुत हैं मगर क्या है कि इतने एक्सपेंसेस निकल नहीं पाते हैं।
हम्म।
तो वो चीज़ें हमारी निकल नहीं पाई उस समय।
हम्म हम्म हम्म
अब अगर आप निकल नहीं पाए अगर आदमी का अगर पेट ही नहीं भरेगा काम करके तो वो तो कोई फ़ायदा नहीं है।
हम्म। तो नवीन भाई आपको लगता है कि और ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है इसमें?
इस पर ज़रूर काम करने की ज़रूरत है। पहले नंबर तो इसमें गवर्नमेंट को काम करने की ज़रूरत है।
हम्म।
गवर्नमेंट हम जो से लोकल विरासत है जो कलाकारों ने यहाँ पर बचा के रखी है संभाल के रखी है जो भी अगर आने वाले फ्यूचर में देखो आप आप लोग नया बच्चा इस चीज़ को कर नहीं सकता है।
संभाली है।
और इस चीज़ को अगर बचाने की ज़रूरत है नया बच्चा अगर देखना चाहेगी कि क्या पुरानी विरासत थी क्या इससे हम कर सकते हैं वो टैलेंट देखकर ही करेगा।
हम्म।
तो इसके लिए गवर्नमेंट ने मैं चाहता हूँ कि गवर्नमेंट इसमें एक अपना कोई चैनल बना के दे या कलाकार जिसमें जिस मंच पे जिस मंच पे आके अपना हुनर दिखा सकें।
अपनी बात कर सकें। हम्म।
कलाकारों को आपने देखा होगा कभी मान सम्मान नहीं मिलता यहाँ लोकल के।
हम्म।
बाकी तो अगर कोई नेशनलाइज में काम कर रहा तो उसको तो काफ़ी टैलेंट है, हुनर है और उनको मान सम्मान काफ़ी कुछ दिया जाता है।
हम्म
यहाँ पर ऐसा कुछ है नहीं। अगर आपने अगर बॉलीवुड में देखा जाएगा तो करोड़ों में काम होता है।
हम्म।
यहाँ आदमी को सौ पचास रुपये में भी काम होना मुश्किल है।
हम्म।
तो उस पर इनको एक मंच पे एक अच्छा सा सम्मान अगर साल में कलाकारों को देती है गवर्नमेंट तो उसमें लोग काफ़ी आगे बढ़ेंगे। कलाकार अब एक्टिंग करते करते ऐसा है फाइनेंशियली प्रॉब्लम में काफ़ी गर्त में जाते जा रहा है यहाँ पे।
हम्म।
उनको थोड़ा सा प्रोत्साहन की राशि ज़रूर देना चाहिए गवर्नमेंट ने।
तो नवीन हमारा पुराना culture है और आज के रिमिक्स आधुनिक संगीत है तो दोनों में तो बड़ा फ़र्क है। आप कैसे देखते हैं?
ये तो समय की मांग है। आजकल जिस हिसाब से समय चल रहा है, नई पीढ़ी को रिमिक्स ही पसंद है।
हम्म।
और पुराना जो culture है तो जो आज के सियाने लोग आपको पुराने culture के सुनेंगे।
हम्म।
नए वो नए रिमिक्स को सुनना पसंद नहीं करेंगे। पुरानी बात अगर आपने रखनी है तो इसमें आपको रिमिक्स ये चीज़ें सब करनी ही पड़ेंगी।
हम्म
और जैसे आपने अगर एक मैं एग्जांपल दूं आपको, जैसे पहले पुराने बुज़ुर्ग लोग मडुआ वगैरह यूज़ करते थे, आज का नया culture को के बच्चे को आप मडुए की रोटी देके वो बिल्कुल खाएगा ही नहीं।
हाँ। खाते थे हाँ। नहीं खाएगा।
अगर आप उसको कुछ मडुआ अगर खिलाना है तो उसको आप देखें आजकल के दौर में पतंजलि वालों ने मडुए के बिस्कुट बना रखे हैं, अगर आप वो बिस्कुट को देखो वो खा लेगा।
हाँ। खा लेगा। तो यानी कि उनकी पसंद को भी ध्यान में रख के मॉडर्नाइज्ड होना बहुत ज़रूरी है।
तो ये चीज़ें हैं। हाँ, आज के समय के हिसाब से आपको मॉडलाइज होना ज़रूरी है।
हम्म हम्म।
आगे बस समय काफ़ी बढ़ चुका है। मैं चाहता हूँ कि जैसे पुरानी जो विरासत है वो हमारी बची रहे, और जो अगर पुरानी विरासत बचानी है तो जिस हिसाब से culture में आज के पब्लिक डिमांड तब्दीली हो रही है, नया यंग जनरेशन जो डिमांड कर रहा है तो उसको हमने मॉडर्नाइज करना ही पड़ेगा।
तब्दीली।
अदरवाइज क्या कहते हैं, ये हमारी विरासत की जो संदेश हैं पुराने, ये हमें यंग जनरेशन में पहुंचाने में काफ़ी कठिनाइयाँ होंगी।
हम्म। हम्म।
तो ये चीज़ें ज़रूरी हैं।
हम्म। तो नवीन भाई आप हमारे श्रोताओं को हमारे युवाओं को क्या संदेश देना चाहोगे?
संदेश हम ये देना चाहते हैं कि अगर कोई यंग जनरेशन इस फ़ील्ड पर काम करना चाहे या अगर कुछ सुनना चाहे, नई तकनीक के साथ अगर कुछ पुरानी विरासतों को अगर वो आगे बढ़ा रहा है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा यह है कि हमारे जो पुराने जो गीत संगीत है कुमाऊंनी या कुछ कहानियां हैं, उसे भी सुनना जरूरी है, क्योंकि उसमें पुरानी चीज़ें काफ़ी भरी पड़ी हैं।
हम्म।
क्योंकि पुरानी विरासत कुमाऊं में पुराने ज़माने में क्या हुआ या गढ़वाल में पुराने ज़माने में क्या हुआ, ये चीज़ें काफ़ी भरी पड़ी हैं।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
इससे उसको काफ़ी नॉलेज भी आएगी, तो पुरानी चीज़ों को भी उन्हें सुनना ज़रूर है।
बिल्कुल। तो चलो बहुत बहुत धन्यवाद नवीन भाई आपने बहुत समय दिया। इसके लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं और आगे भी आप हमारे साथ जुड़ के अपने अनुभव साझा करेंगे ऐसी हम उम्मीद करते हैं।
धन्यवाद।